अपने पुराने गाउन को रिसाइकल करने का बहुत ही अच्छा आइडिया आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। अगर आपके पास भी ऐसा कोई आपका कोई गाउन पड़ा है जो आपने बहुत बार पहन लिया है और आप उसका रीयूज़ करना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, इस आइडिया को ज़रूर आप आजमाना और मुझे अपने आ, अपना जो एक्सपीरियंस है वो कमेंट में बताना। मैंने इतना अच्छा इसका यूज़ किया ना कि आप हैरान हो जाओगे कि पता ही नहीं चलेगा कि ये गाउन यूज़ किया है। तो वीडियो शुरू करते हैं। Welcome to my channel. और ये देखिए, ये मैंने ना इसको जो गाउन था जो मेरा, उसका मैंने बॉडी पार्ट अलग कर दिया है और जो नीचे का पार्ट था फ्लेयर वाला उसको अलग कर दिया है। इस तरीके से इसको सिलाई इसकी खोल दी है। तो थोड़ा सा मैंने गाउन का इस तरीके से थोड़ा सा सिलाई गाउन की भी उधेड़ी है इतनी सी बस। तो यहाँ से ऊपर जो इसका बॉडी पार्ट था लगा हुआ अलग से, तो वो मैंने निकाल दिया है क्योंकि उस पर एम्ब्रॉयडरी थी। तो उसके बाद मैं लेके आई हूँ ये कपड़ा। आ, मैंने ये साढ़े चार मीटर कपड़ा लिया है, मतलब चार मीटर भी ले सकते हैं। और उसमें उसी में से मैंने इसका टॉप पार्ट निकाला है और नीचे का पार्ट निकाला है फ्लेयर वाला। तो मैं इसका गाउन का यूज़ करके बना रही हूँ लहंगा। और ये जैसा आपने देखा कि मैंने गाउन को अलग अलग कर दिया है, टॉप पार्ट अलग कर दिया है और लहंगा अलग कर दिया, मतलब नीचे का फ्लेयर अलग कर दिया है। उसके बाद मैंने ये जो फैब्रिक लिया है, ये नेट का फैब्रिक है, एम्ब्रॉयडर्ड है। तो इस तरीके के बहुत सारे मार्केट में मिल जाते हैं। इस तरीके के आप लेके ना बहुत आपको सस्ता भी पड़ेगा। हाँ, और थोड़ा सा मेहनत लगती है सिलाई करने को, लेकिन आपको अगर आप रेडीमेड लहंगा लेते हो तो आपको पता ही है कितने कितने प्राइस लगते हैं। और ये मैंने ढाई सौ रुपये मीटर फैब्रिक लिया है और मतलब साढ़े चार मीटर फैब्रिक में ये आराम से बन जाएगा। और आप जैसे देख रहे हैं मैंने इसको ना डबल किया है नेट को, यहाँ पे मार्क लगा लिया है और छोटा सा कट लगा लिया है। डबल इसलिए किया है कि फ्रंट और बैक का कि मतलब जो प्लेट्स डालनी है वो बराबर आनी चाहिए और इसलिए इसको इसका हाफ पार्ट करके मैंने मतलब ऐसे ही इसको घुमा के डबल करके वहाँ पे जितना डबल में आता था मार्क करके मैंने प्लेट्स डाल दी हैं। आगे भी जितना मतलब दोनों साइड से बराबर मैंने प्लेट्स डाली हैं, दोनों साइड से फैब्रिक को बराबर रखा है मैंने, और बैक साइड से भी और फ्रंट से भी इस तरीके से मैंने इसको प्लेट्स डाल ली हैं। और इस तरीके से ये एक आ, कितना जल्दी ये बन गया है, मतलब जल्दी नहीं, थोड़ा टाइम तो लगता है, लेकिन आ, आसान है बनाना, ये मैं कहना चाहती हूँ। थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है सिलाई करने को, लेकिन बनाना आसान है, बनाना मुश्किल नहीं है। आप इस वीडियो को देख के आराम से इसको बना सकते हैं।
तो उसके बाद मैंने पाँच इंच चौड़ाई में ये पट्टी ली है और लंबाई जितना ये ऊपर का आपका या फिर हिप पार्ट हो, है ना, जितना ऊपर ये खुला है उस हिसाब से लंबाई ले सकते हैं। चौड़ाई मैंने पाँच इंच ली है। तो इसको मैंने एक साइड नेट लगा दी है, दूसरी साइड इसी का जो फैब्रिक था ये लाइनिंग वाला वो लगाया है। तो इस तरीके से ऐसे मैं इसको अब स्टिच करूँगी इस तरीके से ऐसे यहाँ पे पूरे में गोलाई में इसको पूरे हिप के ऊपर इसको लगा दूँगी ऐसे। तो ऐसे इसको सिलाई ऐसे लगाएंगे, अंदर की साइड से लगाएंगे तो ये ऊपर ऐसे आ जाएगा। फिर ऐसे ऊपर से ऐसे उसको ओवरलैप करते हुए यहाँ पे आधा इंच फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। तो इस तरीके से ये नाड़ा या लास्टिक डालने के लिए आपका ऊपर से हिप का नेफा जो है वो हो जाएगा। तो मैंने इसमें नाड़ा भी डाल दिया है। तो आप इसमें ना रेडीमेड डोरी भी डाल सकते हैं, जिस पे आप लटकन वगैरह लगाना चाहें वो लगा सकते हैं। मैं भी इसको लटकन लगा रही हूँ, एंड में आप देखना। तो आ, देखो ये इस तरीके से ये लहंगा तो आ, रेडी हो गया है। बस अब इसको ना नीचे मुझे लेस लगानी है। तो ये जो इसका मैंने नाड़ा इसमें डाला है, इसकी जगह प्लास्टिक भी डाल सकते हैं। तो फिर अब इसको मैंने ये यहाँ पे लगा दी है। ये वाली मैं लेस भी इसी के साथ मतलब मार्केट से लेके आई थी, तो ये वाली लेस कट वर्क वाली लगाई है। इसको आप ना दोनों साइड से लगा सकते हैं। जैसे मैंने ये ऊपर की साइड कट वर्क किया है तो आप नीचे की साइड भी कट वर्क कर सकते हैं, क्योंकि इस लहंगे की लेंथ मैंने प्रॉपर रखी थी, लेकिन अगर मैं नीचे की साइड कट वर्क करती तो वो थोड़ा और लंबा हो जाता। पहले ही थोड़ा सा एक, एक आधा इंच मैंने लंबाई, एक इंच लंबाई रखा था। तो इस तरीके से ये लहंगा तो रेडी हो गया है। अब इसका टॉप रेडी करना है। आ, आप टॉप की लंबाई भी मैं थोड़ी सी इसकी बढ़ा के रखने वाली हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग, अपने चॉइस के अकॉर्डिंग छोटी या कम, मतलब लंबाई कम या ज़्यादा रख सकते हैं। तो इस तरीके से ये लहंगा तो रेडी हो गया है। तो ना आप देख सकते हैं गाउन का कितना अच्छा यूज़ हो गया है। इसमें बहुत ही सुंदर सा ये लहंगा बना है। बस मैं आपको नॉर्मली इसको थोड़ा सा ऐसे पहन के दिखा देती हूँ। और इसका ब्लाउज़ जो टॉप है वो भी बना लिया है मैंने। और पहले इसका लहंगे का फ्लेयर देख लीजिए, ये कितना खुला और कितना बड़ा बना है। और मैं इसमें ना नीचे कैन कैन भी लगाने वाली हूँ। अब वीडियो ऐसे ही कंप्लीट करके आपको दिखा रही हूँ। अगर कैन कैन मैं इसमें बाद में लगाऊंगी, अगर आप चाहो तो आपको चाहिए कि कैन कैन कैसे लगानी सीखनी है तो मैं उसका वीडियो अलग से अपलोड कर दूँगी। तो ये बहुत ही सुंदर लग रहा है, लेस भी इसके साथ बहुत अच्छे से मैच हो गई है।
और टॉप भी इसका बना लिया है मैंने और आप देख लीजिए मैंने यहाँ पे एक छोटा सा क्लिप ऐड किया है जस्ट आपको दिखाने के लिए, इतना सा मैंने शूट किया था तो ये ऐसे मैंने टॉप बनाया है। आप अपने अकॉर्डिंग टॉप की लेंथ कम या ज़्यादा रख सकते हैं। और इसकी चुन्नी भी सेम है, नेट की एम्ब्रॉयडर्ड चुन्नी है इसकी। तो आप वो वाली वीडियोस जब मैं इसको पहनूंगी तैयार होके शादी में इसको पहनना है मुझे, तो फिर वो वो वाली वीडियोस आप रील्स में आपको देखने को मिल जाएंगी इस लहंगे की। और फ़िलहाल तो मैं इस वीडियो को यहीं ख़त्म कर दूंगी। और आप भी इस तरीके से अपने गाउन का अच्छे से यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही सुंदर सा लहंगा बना सकते हैं। इवन आप गाउन से गाउन भी बना सकते हैं, उसको नेट का या इस तरीके का कोई फैब्रिक लगा सकते हैं। तो आप इस तरीके से अपने गाउन का रीयूज़ कीजिए और मुझे कमेंट में बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा, ये idea कैसा लगा मेरा। तो मैं मिलती हूँ आपको एक और नए वीडियो के साथ। Thank you for watching.